हेलो दोस्तों आज हम आपको दिखाएंगे कि विद्याले में बच्चे कितना प्रेम पुरुवक भोजन करते हैं और आज मीनू के हिसाब से जुनियर विद्याले में देखें तहरी बनी है टेश्टी टेश्टी तहरी और बच्चे देखें प्रेम पुरुवक किस तरीके से भोजन करते हैं और सर के द्वारा भी भोजन निकाला जाएगा और देखिए तो देख सकते हैं सर के द्वारा भोजन निकाला जा रहा है कितना प्रेम पुरुवक तरीके से आप भोजन बच्चे करते हैं और सर खुद परोस रहे हैं बच्चों को चोकि आज बुद्वार है इसलिए मीनू के हिसाब से आज के दिन तारी ही बनती है तो दोस्तों बने रहे हैं इस वीडियो पर और देखिए आगे बच्चे किस तरीके से मंत्रों चारण के बाद ही भोजन गरहन करते हैं बच्चों से भोजन के बारे में पूछा गया तो बताया कि मीनू के हिसाब से यहां पे भोजन दी जा आता है और बहुत ही पेंप्रूबक भोजन कराया जाता है जो भंडारिन खाना बनाती है तो काफी अच्छी से परोस्ती है और सर भी परोस्ते हैं तो काफी मज़ा आता है खाने में और कल जो चावल डाल मिला था मंगलवार था और अभी जो है आज बुद्वार है तो तहरी देखिए परोसी जा रही है जारी खाना परोस्ते हैं कैसा लग रहा है बच्चों आज़ा बटाश्वारी कर दो हर लेखना जो हुआ है कर दो हुआ है कर दो है और ले लेंगा जो चुटता है मुझे दूरा के बेचे हैं, खाते समय मुझे दूराना चाहिए कर दो कि अचार को कि दूरा के दूरा के दूले की दूरा हैं प्रवडरीक झाल पर चुलूओत लिए राम जी ये देखिए ये इस बिद्याले के राम जी है राम जी कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है बोजन हमेशा प्रिम पुरुवक करना चाहिए रूखा सूखा जो भी मिले हमेशा खाओ प्थंडा पानी पीओ प्रिम पानी ना जो बाम जी अच्छा सूखा सूखा जो घ्स चुलूदत बुलूदत बग़ा है तो मंत्रो चारण बच्चों शुरू करिए अब यहां दोगा मंत्रो चारण गात्री मंत्र जोश्क से पहले हम चख लें सुराफ भूजन? जी पाय बनाए तहरी जो होती है वो लंबा चावल जो होता है उसकी बहुत बैतरी नोती और देखो बच्चों ये मोटा और लंबा वाला चावल है बच्चों कैसा बना है खाना अच्छा है तहरी जी कैसा है तहरी ठीक है तो आज कौन सा दिन है तो मीनू किसाब से खाना बनता है अच्छा तो बुद्धवार को क्या बनता है अच्छा कैसा लग रहा है खाओ जो पुरानी हमारी परंपरा है भोजन हमेशा ऐसे ही किया आता है ठीक है जमीन पे भूमी पे बैठके ठीक है पैर दोनों ऐसे मोड के हाथ मुद्धूल के ऐसे भोजन ग्रहण किया जता है समझे बच्चों घर पे भी ऐसे भोजन किया करो टेबल चेयर यह सब की आउसकता नहीं होनी चाहिए भोजन करते समय ठीक है भूमी पे बैठके हम लोग आज भी अपने घरों में नीचे बैठके भोजन करते हैं कभी टेबल पे नहीं सरकार ब्योस्था करती जा रही है अच्छी ब्योस्थाएं हैं लेकिन जो है भूमी पे बैठके खाने का अलग ही मजा है है अच्छा लगए तरी नीच अच्छा लगए धरीए है वाई कि मारे का लिए ग्रहा है यक्षाएं है